हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बढ़िया हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक सॉल्यूशन कि कैसे जो है आप अपने Hard Drive को जो है फिक्स कर सकते हैं। अगर जब आप इसे अपने एंड्रॉयड फ़ोन में लगाते हैं तो वो डिटेक्ट करता है बट आप इसे एक्सेस नहीं कर सकते हैं। तो इसी प्रॉब्लम का जो है फिक्स आज को इस वीडियो में हम देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं अपना Hard Drive जो है लगा लेता हूँ और मैंने जो है अपना Hard Drive कनेक्ट कर लिया है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये मुझे चूज़ करने के लिए बोल रहा है कि आपको कैसे करना है। यहाँ पर ES file explorer का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर Microsoft exFAT NTFS for USB Paragon, USB stick plugin और फाइल कमांडर। ठीक है, तो फ़िलहाल अभी हम इसे ऐसे ही रहने देते हैं और मैं आपको पहले वो इश्यू दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं issue with two external USB hard drive. ठीक है, इस पर जैसे ही मैं टैप करता हूँ तो ये मुझे फॉर्मेट करने के लिए बोलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसको यूज़ करने के लिए मुझे बोल रहा है कि आपको Hard Drive को जो है फॉर्मेट करना होगा। लेकिन हम लोग क्या कर सकते हैं कि हम लोग को जो है इस Hard Drive को फॉर्मेट नहीं करना है। अगर हमने फॉर्मेट कर दिया तो ये जो है FAT32 में ये जो है कन्वर्ट हो जाएगा और हमारे सारे डेटा को भी उड़ा देगा। तो इससे बचने के लिए हमें क्या करना है, हमें जो है कुछ ऐप्स यूज़ करने हैं। वैसे तो बाय डिफ़ॉल्ट इसे सपोर्ट करना चाहिए, लेकिन वो डिपेंड करता है कि आप कर्नल जो है किस तरह का यूज़ कर रहे हैं। अगर उसमें NTFS का सपोर्ट है, जो कि NTFS file system जो Hard Drive जो सपोर्ट करते हैं, वो फाइल सिस्टम अगर आपके कर्नल में अगर इम्प्लीमेंटेड है तब जा कर के वो बाय डिफ़ॉल्ट आपका काम करेगा। लेकिन अगर आपका कर्नल में वो नहीं है तो ये जुगाड़ मैं आपके लिए बता रहा हूँ किस तरह जो है आप इस चीज़ को जो है एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं अपने फाइल मैनेजर में जाऊँ, ठीक है, यहाँ पर कोई भी मैं फाइल मैनेजर में चाहता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बस मेरा एक ही Hard Drive दिखा रहा है, सॉरी SD card दिखा रहा है। यहाँ पर Hard Drive बिल्कुल भी मेंशन नहीं है और इससे जो है आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर ये डिटेक्ट कर रहा है पर यहाँ पर ये दिखा नहीं रहा है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है, डिस्क्रिप्शन में मैं सारे ऐप्स का जो है लिंक दे दूंगा, वहाँ से जो है आप डाउनलोड कीजिए तो आपका जो है ज़्यादा अच्छा से काम करेगा। अगर आप मेरे लिंक से जो है डाउनलोड करते हैं और प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हैं तो उतना अच्छा से वो काम नहीं करेगा। फ़िलहाल एक दो बार यूज़ करने लायक ठीक है, लेकिन अगर आपको हमेशा यूज़ करना है तो आप जो है डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जो है आप उसे ग्रैब कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले आपको बताता हूँ कौन कौन से फाइल मैनेजर है जिसके थ्रू जो है आप NTFS file system को जो है एक्सेस कर सकते हैं।
तो यहाँ पर सबसे पहला फाइल मैनेजर है यह सॉलिड एक्सप्लोरर, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही मैंने इसे ओपन किया, यहाँ पर मुझे पूछ रहा है allow Solid Explorer to access external USB 3.0, but ये बाय डिफ़ॉल्ट नहीं होता है। इसके लिए जो है मैंने प्लगइन इंस्टॉल किया हुआ है। उस प्लगइन सॉरी प्लगइन नहीं, हाँ मतलब ये एक तरह से प्लगइन ही है, लेकिन वो इसके लिए अलग से और एक तो ऐप का जो है इंस्टॉल करना पड़ता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वर्क मीडिया आ गया है 465 GB, ये मेरा 500 GB का Hard Drive है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ ऊपर में लिखा हुआ है USB OTG, मतलब ये मेरे OTG के थ्रू कनेक्टेड है। यहाँ पर आप साफ साफ देख सकते हैं, मैं कोई चीट नहीं कर रहा हूँ। तो यहाँ पर सारे फोल्डर्स आ गए और यहाँ पर से जो है आप देख सकते हैं जो भी मेरा Hard Drive में है, और ये काफ़ी स्मूथ काम कर रहा है, ठीक है। और यहाँ से जो है मैं अपने फ़ोटो को भी जो है एक्सेस कर सकता हूँ। यहाँ पर मैंने फ़ोटोज़ पर क्लिक किया और ये हमने एक्सेस किया अपने फ़ोटो को। तो इस तरह करके जो है आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो वो प्लगइन को जो है आपको इसके लिए इंस्टॉल करना होगा। अगर आप इसे इंस्टॉल नहीं करते हैं तो इसे इंस्टॉल करने के बाद भी कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो वो प्लगइन मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं चलता हूँ सेटिंग्स में, सॉरी मैं फाइल मैनेजर में आता हूँ और यहाँ पर मैंने इसे पहले से रखा हुआ है और मैं आपको वो दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं PL solid explorer plugin OTG, ठीक है। तो आपको जो है इसे इंस्टॉल करना पड़ेगा, ठीक है। तब जा कर के यहाँ पर जो है आपका ये चीज़ जो है आएगा, ठीक है। और नहीं तो आपको क्या करना होगा, आपको अब मैं दूसरे मेथड की तरफ लेके चल बताता हूँ, दूसरा फाइल मैनेजर वाला मेथड बताता हूँ, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट ये सपोर्ट करता नहीं है तो आपको फाइल मैनेजर का ही सहारा लेना पड़ेगा, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट ये सब एक्सटेंशन सपोर्ट करते हैं या फिर कोई एक्सटेंशन के थ्रू जो है सपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो ये था सॉलिड एक्सप्लोरर के लिए, और जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो भी सॉलिड एक्सप्लोरर ही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका नाम, और ये जो है उसका प्लगइन है, ठीक है। इसको इंस्टॉल करने के बाद जो है आपका वो काम हो जाएगा। इसके बाद हम लोग चलते हैं दूसरे फाइल मैनेजर की तरफ, और यहाँ पर है माइक्रोसॉफ्ट XT। यहाँ पर एक्चुअली ये फाइल मैनेजर नहीं, ये एक्चुअली एक माउंटर है, ठीक है। तो इसे जो है आपको माउंट करना पड़ता है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है माइक्रोसॉफ्ट एक्सफेट, इसने हमारे जो है Hard Drive जो है डिटेक्ट कर लिया है। हम इसे ओके पर टैप करेंगे और यहाँ पर ये लिखाएगा कनेक्टिंग टू USB। तो यहाँ पर ये USB से कनेक्ट होगा, और अगर नहीं कनेक्ट होता है तो यहाँ पर हमने पहले से जो है यहाँ पर इसे माउंट किया हुआ है, तो यहाँ से पहले हम इसे अनमाउंट कर देंगे।
तो अब जा कर के यहाँ पर ये आ जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे हमने वहाँ पर अनमाउंट किया क्योंकि वहाँ पर वो उसे एक्सेस कर रहा था, तो अब यहाँ पर से ये इसे एक्सेस करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर तो आप इसे माउंट तो कर लेंगे, लेकिन आप इसे ओपन कैसे करेंगे? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं please unmount the volume before disconnecting your USB device, ठीक है। तो यहाँ पर और एक तो फाइल है जिसका नाम है फाइल कमांडर, नहीं सॉरी टोटल कमांडर, हाँ यहाँ पर है। इसको आपको जो है इंस्टॉल कर लेना है। अगर आपको इसे एक्सेस करना है तो यहाँ पर ये आपको ओपन पे टैप करना है, ठीक है। बाय डिफ़ॉल्ट वो सपोर्ट नहीं करता, तो आपको इसे पहले माउंट कर लेना है और इसके बाद यहाँ पर जो है आप इसे एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ये मेरा Hard Drive ही है 500 GB का। तो यहाँ पर आप साफ साफ देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है NTFS RO work media, ठीक है। तो ये हमारा था ये, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट ये सपोर्ट ले रहा है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा इंटरनल स्टोरेज, ये मेरा एक्सटर्नल स्टोरेज और मेरा जो है वो है, यहाँ पर से हम इसे एक्सेस कर सकते हैं हमारा USB OTG drive जो कि है हमारा वर्क मीडिया, ठीक है। ये हमारा Hard Drive है। तो ये था दूसरा फाइल मैनेजर जिसके थ्रू जो है हम लोग इसे एक्सेस कर सकते हैं। और मैं आपको फिर दूसरा फाइल मैनेजर बताता हूँ। और इसके बाद यहाँ पर है मिक्स एक्सप्लोरर, ठीक है। ये भी एक बहुत अच्छा सॉफ्टवेयर है। तो यहाँ पर लिखा हुआ allow Mix Explorer to access your external storage 3.0। तो यहाँ पर हम इसे ओके करते हैं और अभी भी अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको जो है वो दिखेगा नहीं। तो यहाँ पर हमें करना क्या है, तो यहाँ पर जो है उसे अलाउ करने के बाद भी जो है हम लोग का Hard Drive जो है नहीं दिख रहा है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग टैप करेंगे पैरागन USB पे, सॉरी पैरागन USB पे नहीं, यहाँ पर हम लोग एक्सेस करेंगे, इस प्लस बटन पर हम लोग टैप करेंगे, ठीक है। यहाँ पर जैसे हम टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा स्टोरेज, आपको स्टोरेज पर टैप कर लेना है। स्टोरेज में आने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा डॉक्यूमेंट प्रोवाइडर USB OTG। इस पर जैसे ही हमने टैप किया तो यहाँ पर से आपको यहाँ पर इसे सेलेक्ट कर लेना है, पैरागन फाइल सिस्टम लिंक, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर जो है वो जो ड्राइव है, ड्राइव का नाम आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर हम इसे यूज़ this folder करेंगे और यहाँ पर हमें जो है अलाउ कर देना है। और यहाँ पर से आप देख सकते हैं यहाँ पर से अब हम लोग जो है अपने Hard Drive को जो है एक्सेस कर पा रहे हैं विदाउट एनी प्रॉब्लम। और यहाँ पर जैसे कि नीचे में था मेरा फ़ोटो, तो यहाँ पर ये रहा मी फ़ोटो और यहाँ पर इमेज व्यूअर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वही Hard Drive है।
ठीक है, तो इस तरह करके जो है आप इस फाइल एक्सप्लोरर के थ्रू या फाइल मैनेजर और इस माइक्रोसॉफ्ट NTFS mount के थ्रू जो है आप इसे कर सकते हैं यूज़। और फिर और दूसरा है आपका एक्स एक्सप्लोरर, इसमें भी बस वही फंडा है, आपको इसे एक्सेस करना पड़ेगा और यहाँ पर जो है आपको पैरागन फाइल सिस्टम लिंक आपको दिखाई देगा, यहाँ पर आपको टैप करना है और यहाँ पर जो है आपका वर्क मीडिया जो है यहाँ पर आ जाएगा। तो ये लोड हो रहा है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरा फाइल सिस्टम इसने जो है ये कर लिया है। यहाँ पर ये मेरा फ़ोटो भी आ गया, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आप जो है इसका कॉन्सेप्ट समझ पा रहे होंगे कि मैं क्या बताना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर ये जो माइक्रोसॉफ्ट वाला जो है ये जो है माउंट करता है उस ड्राइव को, ठीक है, और उसे जो है एक्सेस करने के लिए वो हमें रूट कर देता है, पूछता है कि कौन से फाइल मैनेजर में जो है आपको ओपन करना है इस Hard Drive को। तो या तो हम टोटल कमांडर सेलेक्ट कर सकते हैं, या तो हम एक्सप्लोरर सेलेक्ट कर सकते हैं, या तो हम मिक्स को जो है फाइल एक्सप्लोरर को जो है सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यही फंडा है इसका। और ठीक है, और इसके बाद हम लोग का है यहाँ पर फिर से दूसरा फाइल स्टिक, ये भी यहाँ पर सेम जैसा है, ये भी टोटल कमांडर को ही जो है रिडायरेक्ट करता है। ठीक है, जैसे हम स्टार्ट टोटल कमांडर पर क्लिक करेंगे तो ये हमें फिर से टोटल कमांडर में रिडायरेक्ट कर देगा। ठीक है, तो सारे एक दूसरे से कनेक्टेड ही हैं, आप समझ सकते हैं कि ये चीज़ खाली माउंट करता है और बाद बाकी आपको दूसरे जो है फाइल मैनेजर में आपको उस Hard Drive को जो है व्यू करना पड़ता है। जो फाइल मैनेजर जो इंडिपेंडेंटली बिना इसके थ्रू जो है काम करता है उसका नाम है सॉलिड एक्सप्लोरर। यहाँ पर आप देख सकते हैं, बस इसके लिए जो है आपको उसका एक्सटेंशन इंस्टॉल करना पड़ता है। तो आपको जो है इतने सारे इसको इंस्टॉल करने के बाद फिर इसको इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा। फिर या तो अगर आप इसको यूज़ नहीं करना चाहते हैं टोटल कमांडर को, तो आप जो है इसको इंस्टॉल करके जो है आप इसको यूज़ कर सकते हैं। या तो आप क्या कर सकते हैं, इतना लंबा प्रोसेस सॉरी इतना मतलब दो दो ठो ऐप्स यूज़ करने के बजाय आप जो है सिंगल ऐप यूज़ कर सकते हैं, वो है सॉलिड एक्सप्लोरर, जो कि आपको सेम फंक्शनैलिटी देता है और इसमें जो है वैसे झंझट नहीं रहता है कि यहाँ पर फिर माउंट करना है फिर यहाँ पर ये करना है। आपको बस इसे यहाँ पर ओपन करना है और यहाँ पर ये आपको पूछेगा कि क्या आप यहाँ पर करना चाहते हैं।
ठीक है। तो यहाँ पर ये अभी नहीं आ रहा है क्योंकि हमने जो है यहाँ पर इसको जो है हमने एक्सेस दिया हुआ है। तो जब हम यहाँ पर अनमाउंट करेंगे तब जाकर जो है सॉलिड एक्सप्लोरर में आएगा, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर आपको पूछेगा कि आप ओके करना चाहते हैं, I mean access करना चाहते हैं अपने Hard Drive को, तो वहाँ पर जो है आपको ओके कर देना है और वो आ जाएगा। तो यही था कुछ फाइल मैनेजर्स। सबसे पहले है आपका सॉलिड एक्सप्लोरर, नंबर 1 में है आपका सॉलिड एक्सप्लोरर और उसका OTG plugin. इसके बाद सेकंड में है आपका माइक्रोसॉफ्ट एक्सफैट NTFS वो और ये टोटल कमांडर, या तो Microsoft exFAT NTFS file system या एक्स एक्सप्लोरर या USB stick या टोटल कमांडर या फिर मिक्स, ठीक है। तो यही था दोस्तों इस वीडियो में कि कैसे जो है आप फिक्स कर सकते हैं, सॉरी एक्सेस कर सकते हैं अपने Hard Drive को अगर इस तरह का अगर कोई टैप टू फिक्स एरर आता है, ठीक है, या फिर आपका जो NTFS file system जो है डिटेक्ट नहीं करता है या फिर सपोर्ट नहीं करता है बाय डिफ़ॉल्ट एंड्रॉयड फ़ोन में, तो इसके थ्रू जो है आप अपने Hard Drive को जो है एक्सेस कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।